Current account में हमें कितना Cash deposit करना चाहिए, कितना विड्रॉल करना चाहिए, इसके बारे में Income Tax लॉ क्या कहता है। बेसिकली क्या कोई लिमिट है Income Tax लॉ के अंदर कि कितना कैश जमा कराएं या कितना निकालें अपने Current accounts के। तो दोस्तों वीडियो में पूरा डिटेल में समझाने जा रहा हूं। बजट 2023 के बाद क्या कुछ चेंज आया है तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे वीडियो में। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो स्किप नहीं करना है, एंड तक देखना है। नमस्कार, मैं DeepakBaisla आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। चैनल पे नए हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले, आप उसे मिस ना करें। तो दोस्तों मेरे पास काफी सारे क्वेश्चंस आए कि सर आपने सेविंग अकाउंट को लेके तो हमें लिमिट बता दी जो Income Tax में है कैश जमा कराने की और विड्रॉ करने की, तो उसके लिए आप ये वाली वीडियो रेफर कर सकते हैं। वीडियो का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। बट सर आप ये बताइए कि Current account में हमें कितना Cash deposit करना चाहिए या कितना विड्रॉ करना चाहिए, तो लिमिट Income Tax की क्या कहती है इस बारे में। दोस्तों पहली बात तो ये है कि ना तो Income Tax लॉ इस बारे में कहता है, ना आरबीआई का लॉ कहता है, ना कोई भी बैंकिंग लॉ कहता है कि आप अपने Current account में ज्यादा कैश नहीं जमा करा सकते। इसका मतलब आप जितना मर्जी चाहे अपने Current account में कैश जमा करा सकते हो, जितना मर्जी चाहे निकाल सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम वहां होती है जब आप अपने Current account के अंदर 50 लाख के बराबर या उससे ज्यादा का कैश जमा कराते हैं, या फिर आप 50 लाख के बराबर या उससे ज्यादा का कैश निकालते हैं एक साल के अंदर, एक Financial year में। अब आपका क्वेश्चन होगा सर ये एक Current account की बात हो रही है या ये मल्टीपल Current account की बात हो रही है? तो दोस्तों ये आपके करंट अकाउंट्स की बात हो रही है। चाहे आपके पास एक Current account हो, चाहे दो हो, चाहे आपके पास मल्टीपल Current account हो, आपके पास कितने ही Current account हो, टोटल मिला के आप अपने Current account से कैश निकाल रहे हो या कैश जमा करा रहे हो 50 लाख के बराबर या उससे ज्यादा का। बेसिकली क्या होता है, इन सारी ट्रांजैक्शंस को कहा जाता है हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस, यानी कि स्पेसिफाइड Financial ट्रांजैक्शंस। इनमें बेसिकली क्या होता है कि जो बैंक होता है, बैंक इन सब ट्रांजैक्शंस के बारे में Income Tax Department को रिपोर्ट कर देता है, यानी कि जानकारी दे देता है कि इस पर्सन ने अपने पैन पे, अपने बैंक अकाउंट से, Current account से इतना सारा कैश, यानी कि 50 लाख के बराबर उससे ज्यादा का कैश निकाल लिया या जमा करा दिया एक साल के अंदर। तो इसकी जानकारी बैंक देता है Income Tax Department को। अब जिसके बेसिस पे Income Tax Department चाहे तो आपको लीगल नोटिस भेज सकता है। अब Income Tax Department आप समझ सकते हैं कि वो क्या चेक करेगा कि जो इस पर्सन ने इतना कैश जमा कराया, जो भी निकाला, उसने उसका क्या किया, उसने उसको कहाँ यूज करा अगर विड्रॉ किया है, और डिपॉजिट किया है तो उसका सोर्स क्या है, उसकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, क्या उसने उस कैश को, उस इनकम को अपनी आईटीआर में दिखाया है कि नहीं दिखाया। तो इसमें Income Tax Department ये चेक करता है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपका business है, आपने Current account ओपन कराया हुआ है और आपका ज्यादा कैश का काम है तो दोस्तों आप कैश जमा करा सकते हो, बस आपने प्रॉपरली अपनी आईटीआर भरनी है और जीएसटी रिटर्न भरनी है। तो इन बातों का आपने ध्यान रखना है।
आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी या कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर इसका रिप्लाई करेगी। और दोस्तों इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। Thank you.